नमस्कार विद्यार्थियों, हम चर्चा करेंगे अंग्रेज़ों का भारत पर अधिकार। इस विषय पर पहले पाँच व्याख्यान हो चुके हैं विद्यार्थियों, और आज यह छठा व्याख्यान है। बीच में परीक्षा काल आने के कारण बहुत समय से अपनी मुलाकात नहीं हुई है। उम्मीद है कि जितना आप लोगों के पास में मैटर था, जितना मटेरियल था, वो आप लोगों ने इस दौरान उसका अध्ययन किया होगा और वीडियो भी सुने होंगे। इसके अतिरिक्त विद्यार्थियों, आप जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है। कोरोना का प्रोटोकॉल पालन करना सभी के लिए अनिवार्य है, हमारी एक नैतिक ज़िम्मेदारी है और दूसरों को भी हमें इस बात के लिए सचेत रखना है कि अभी लापरवाही ठीक नहीं है। अब हम हमारे आज के अध्ययन पर चर्चा करते हैं। विगत व्याख्यान की यदि हम बात करें तो विद्यार्थियों, हम जो प्लासी बैटल है, प्लासी की लड़ाई है, उसके महत्व के बारे में चर्चा कर रहे थे। हमने राजनीतिक महत्व की बात की थी कि इस लड़ाई के बाद कंपनी के शासन का प्रादुर्भाव माना जाता है। इतिहासकार बीबी कुलकर्णी ने ये लिखा है, कंपनी के शासन का प्रादुर्भाव माना जाता है और यहीं से भारत में कंपनी के शासन की अवधि की गणना की जाती है। और एडमिरल वाटसन इससे भी आगे बढ़ते हुए कहता है कि प्लासी का युद्ध केवल कंपनी के लिए ही महत्वपूर्ण नहीं रहा, अपितु समस्त ब्रिटिश जाति के लिए महत्वपूर्ण सिद्ध हुआ। राजनीतिक महत्व के अलावा विद्यार्थियों, हमने आर्थिक महत्व की भी बात की थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी थी, उसका उद्देश्य भारत में सुख सुविधाएँ प्राप्त कर आर्थिक लाभ उठाना था। तो कंपनी को इस लड़ाई से बहुत आर्थिक लाभ हुआ और कंपनी के कर्मचारियों को जो हुआ वो अलग से, वो लाभ उसकी गणना अलग से है। हमने नैतिक महत्व की भी बात की थी कि नैतिकता अंग्रेज़ों में तो बिल्कुल थी ही नहीं, लेकिन भारतीय भी नैतिक दृष्टि से बिल्कुल यूँ कहें कि गरीब थे।
नैतिकता उनमें भी नहीं थी। उन्होंने भारतीय जो उस समय यहाँ थे, उन्होंने विद्यार्थियों, चाहे वो मीर जाफ़र हो, चाहे वो लतीफ़ यार खान हो, चाहे वो अमी चंद हो, सेठ अमी चंद, सबने मिलके बंगाल को बेच दिया था, यूँ कहना होगा। और सैनिक महत्व में हमने चर्चा की थी कि चाहे बंगाल की लड़ाई एक झड़प मात्र थी, जिसका कोई सामरिक महत्व तो नहीं था, लेकिन कुछ बातें स्पष्ट हो गई थी कि भारतीय जो सेना, जो पचास हज़ार, साठ हज़ार, केवल एक भीड़ के रूप में उसका आचरण देखने को मिला, जबकि अंग्रेज़ों की जो सेना थी वो ट्रेंड सेना थी। अंग्रेज़ों के पास में जो युद्ध का साजो सामान था वो आधुनिक था, वो अधिक मारक था। ये चीज़ें सब स्पष्ट हो गई। तो प्लासी के महत्व को देखते हुए इतिहासकार सरकार और जो दत्त हैं, के दत्ता, जदुनाथ सरकार, उन्होंने लिखा है कि प्लासी के विजय से ही भारत में अंग्रेजी राज्य की नींव पड़ी। अब विद्यार्थियों, हम आज के व्याख्यान पर आते हैं। आज के व्याख्यान में हम चर्चा करेंगे मीर जाफ़र की आंतरिक कठिनाइयों की। पहली कठिनाई तो संप्रभुता की समस्या थी। एक सफल शासक के लिए संप्रभु अवश्य होना चाहिए, पहली शर्त है ये विद्यार्थियों। संप्रभुता का अर्थ राजा अपने कार्यों में, अपने निर्णय में, अपने आचार विचार में, अपनी फॉरेन पॉलिसी में, अपनी होम पॉलिसी में, तमाम प्रकार के कार्यों में जब राजा स्वतंत्र होता है, राजा की इच्छा स्वीकार्य चारों तरफ होती है, वो एक संप्रभु शासक होता है उसके राज्य में। लेकिन जब ये सब चीज़ें राजा के पास में नहीं हो तो फिर वो एक सोने के पिंजरे में बंद तोता समझिए। तो वो बात बंगाल के जो नवाब थे, उन्होंने अपनी कुत्सित आत्मा का विक्रय करके सोचा था कि सौदेबाजी में उन्हें वही पद और प्रतिष्ठा प्राप्त हो जाएगी जो उन्होंने कभी आँखों से देखा बंगाल के नवाब को, वही वैभवपूर्ण जीवन व्यतीत करेंगे, परंतु उनका सोचना भ्रामक सिद्ध हुआ। मीर जाफ़र के नवाब बन जाने पर बंगाल राज्य की संप्रभुता मीर जाफ़र और कंपनी के बीच विभक्त हो गई। इस पर भी वास्तविक शक्ति कंपनी के पास रही और एक जो टिटुलर हेड होता है नाम मात्र का शासक, वो मीर जाफ़र बना रहा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या थी। आर्थिक दृष्टिकोण से यदि हम बात करें, एक राज्य के संचालन के लिए, चाहे परिवार हो, चाहे देश हो, राज्य हो, चलाने उसके संचालन के लिए धन की परम आवश्यकता होती है। आप जानते हैं विद्यार्थियों, और जब कोई नया घर बस रहा हो या कोई नवीन राज्य हो या कोई नवीन राजा, तो वो उसके लिए धन और भी महत्वपूर्ण होता है। मीर जाफ़र बंगाल का नया नवाब बना था, अतः उसे बंगाल का प्रशासन चलाने हेतु धन की महती आवश्यकता थी, परंतु उसका राजकोष तो कंपनी व कंपनी के अधिकारियों को तुष्ट करने में ही खर्च हो गया था। नवाब बनने से पूर्व उसने कंपनी के अधिकारियों से इतने वादे कर लिए थे कि वह उन्हें अपने महल के सोने चांदी की वस्तुएँ, सोने चांदी के बर्तन, सोने चांदी के आभूषण उनको बेचकर भी पूरा नहीं कर सका। कई महीनों तक वेतन नहीं मिलने से मीर जाफ़र के सैनिकों में भी असंतोष था। आम आदमी की स्थिति बहुत खराब थी। अगली हम यदि आंतरिक कठिनाई की चर्चा करें तो वो बात थी व्यापारियों की समस्या, हिंदू शासकों की समस्या, जो हिंदू राजा थे। क्योंकि मुसलमानों ने, आप माफ़ करना विद्यार्थियों, अंग्रेज़ों ने हिंदू मुसलमान थोड़ा करना प्रारंभ कर दिया था। हिंदू नरेश व व्यापारी सिराजुद्दौला के बीच में जो हिंदू नरेश हैं और जो व्यापारी हैं, उनके सिराजुद्दौला से संबंध ठीक नहीं रहे थे और उन्होंने सिराजुद्दौला का साथ नहीं दिया।
अंग्रेज़ों ने बंगाल में अपनी प्रभुत्ता को सुदृढ़ एवं चिरस्थायी बनाए रखने हेतु हिंदू नरेशों व व्यापारियों से अपना संपर्क पूर्ववत बनाए रखा। वे उनको नए नवाब के विरुद्ध भी भड़काते रहे। इतिहासकार डेविस लिखता है कि क्लाइव ने कंपनी की सैनिक श्रेष्ठता बनाए रखने तथा नवाब पर नियंत्रण रखकर अंग्रेज़ों की शक्ति बढ़ाने की नीति अपनाई। इसीलिए अंग्रेज़ों ने विभाजन करो और शासन करो, डिवाइड एंड रूल की नीति अपनाकर मीर जाफ़र को हिंदुओं के विरुद्ध और हिंदू व्यापारियों को नवाब के विरुद्ध भड़काना प्रारंभ कर दिया। इससे उनके संबंध खराब हो गए। उसने उस स्थानों पर, मीर जाफ़र ने कुछ स्थानों पर केवल मुसलमानों को ही नियुक्त करना प्रारंभ किया और इससे वह जनता में अलोकप्रिय हो गया। इसी प्रकार जो हिंदू राजा थे, नरेश थे, के विरुद्ध भी मीर जाफ़र ने दमनकारी नीति अपनाई। और इसका जो एक बड़ा, एक अच्छा उदाहरण है, वो बिहार का जो राजा रामनारायण था, वो मीर जाफ़र की इस दमन नीति का शिकार हुआ। क्लाइव की सहमति से मीर जाफ़र ने रामनारायण पर यह आरोप लगाया कि वह फ्रांसीसियों की सहायता से उसके विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है। और विद्यार्थियों, अंग्रेज़ फ्रांसीसियों के नाम से बहुत यूँ कहें कि चिढ़ते थे या आतंकित थे, तो इन दोनों ने मिला करके राम नारायण को टारगेट किया। और फिर राम नारायण का जो पुत्र है, आप माफ़ करना, मीर जाफ़र का जो पुत्र मीरन है, उसको बिहार का नया शासक बना दिया। बिहार में नायब नवाब वो एक प्रकार से बन गया। ऐसे ही मीर जाफ़र ने उड़ीसा के राजा राम सिंह और पूर्णिया के जो हिंदू शासक थे, उनको भी अपनी दमन नीति से आतंकित किया और उनको उनके पद से हटाया। एक समस्या यह थी कि किसानों से रेवेन्यू जो है, राजस्व जो है, वो नहीं मिल पा रहा था, किसान उसको पे नहीं कर रहे थे। और कंपनी के कर्मचारी निजी व्यापार करके नवाब के राजकोष को घाटा पहुँचा रहे थे। यानी राज्य की जो आय होती थी विद्यार्थियों, खासकर हम जिस अध्ययन काल में हैं, वो रेवेन्यू कलेक्शन था, किसानों से राजस्व इकट्ठा करना और व्यापारियों से जो कर है। अब दोनों ही सोर्सेज ख़त्म हो रहे थे, किसानों से भी नहीं मिल रहा था और उधर व्यापार से भी नहीं मिल रहा था और राजकोष की स्थिति खराब होती जा रही थी। तो ये तो रही आंतरिक कठिनाइयों की बात। अब हम करते हैं मीर जाफ़र की बाह्य कठिनाइयों की बात, जिसमें है शाह आलम का आक्रमण, जो कि मुगल शहजादा अली गौहर, जो आगे चलकर शाह आलम द्वितीय के नाम से दिल्ली का सम्राट बना था, उस अली गौहर का आक्रमण का हम ज़िक्र कर रहे हैं, जो कि मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय का पुत्र था। वह बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा का नाम मात्र का सूबेदार था। उसके देखते देखते बंगाल पूरी तरह स्वतंत्र राज्य हो गया। 1759 में उसने अपने को राज्य का वास्तविक सूबेदार सिद्ध करने की दृष्टि से बिहार की ओर कूच किया। वहाँ का गवर्नर रामनारायण घबरा गया। मीर जाफ़र को इसकी सूचना मिलते ही उसने क्लाइव को सहायता भेजने के लिए मैसेज किया। क्लाइव ने फौरन मीर जाफ़र के पुत्र मीरन के नेतृत्व में एक सेना पटना की ओर रवाना कर दी और अली जो गौहर का आक्रमण जो था वो विफल हो गया। 1760 में उसने इसके लिए पुनः प्रयास किया, परंतु जैसे ही वो पटना के निकट पहुँचता है अपनी सेनाओं सहित, उसको दिल्ली से खबर मिलती है कि उसके जो पिता हैं मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय, वो स्वर्ग सिधार गए हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अली गौहर को मुगल सम्राट घोषित कर दिया गया और वह दिल्ली की तरफ़ रवाना हो गया। अगला जो बाह्य कठिनाई के रूप में हम चर्चा करें तो वो है डचों का आक्रमण। बंगाल में अंग्रेज़ों का प्रभुत्व स्थापित हो जाने के कारण डच लोगों के व्यापार को बहुत कठिनाई हुई और बड़ा नुकसान पहुँचा। अतः अंग्रेज़ों को बंगाल से निकालने के लिए उन्होंने सत्रह सौ उनसठ में अंग्रेज़ों के विरुद्ध शस्त्र उठाए, परंतु चिनसूरा के मैदान में वे पराजित हो गए 25 नवंबर सत्रह सौ उनसठ को। कुछ इतिहासकारों का कहना है कि यह डच आक्रमण कराने के पीछे नवाब का षड्यंत्र था और ये जब बात अंग्रेज़ों तक पहुँची तो अंग्रेज़ों से उनके नवाब और अंग्रेज़ों के बीच में डिफरेंस पैदा हुआ। नवाब अंग्रेज़ों का आरोप था कि नवाब जो है वो डचों की सहायता से अंग्रेज़ों को पराजित करना चाहता है। और उनके बीच में जो संबंध हैं विद्यार्थियों, उनके अंदर एक कटुता जो है वो पैदा हो गई। यदि हम मीर जाफ़र और अंग्रेज़ों की कटुता के कारणों में बात करें तो एक कारण तो डच आक्रमण ही हो गया। दूसरा कारण अंग्रेज़ों द्वारा निरंतर धन की मांग करना, क्योंकि प्लासी की विजय के बाद जिस प्रकार से अंग्रेज़ों ने बंगाल से धन प्राप्त किया, सरकारी अपने यूँ कहें कि जो ऑनलाइन और ऑफलाइन रिकॉर्डेड और बिना रिकॉर्डेड, वो जो धन प्राप्त किया वो अंग्रेज़ लालची हो गए, लोभी हो गए और वे अब बंगाल को कामधेनु, एक कहते हैं गाय जो होती है ना कामधेनु, वो समझ बैठे मीर जाफ़र की उनकी मांग पूरी करता रहेगा और वो समय समय पर उसको धमकी दे करके धन ऐंठने लगे। परंतु हालात ये हो गए कि नवाब के पास देने के लिए कुछ रहा ही नहीं। तो ये कटुता के कारणों में अंग्रेज़ों का लगातार धन की मांग करना है। एक जो और कारण रहा वो अपने प्रशासन से नवाब का असंतुष्ट होना। ये बिल्कुल विद्यार्थियों, प्रशासन पे नवाब की पकड़ नहीं थी, अंग्रेज़ों के इशारे पे चलता था। सैनिकों को वेतन नहीं मिलने के कारण सैनिकों में असंतोष था। एक बार तो सैनिकों ने नवाब को घेर लिया था। और ये जो यहाँ की नवाब के पास में कोई प्रशासनिक अधिकार नहीं है, कोई नियुक्ति का अधिकार नहीं है, किसी को पदमुक्त करने का अधिकार नहीं है, किसी की ट्रांसफ़र का अधिकार नहीं है, और सैनिक जो हैं वो भी असंतुष्ट हैं। तो इस असंतोष के कारण नवाब की अब छटपटाहट बढ़ रही थी। नवाब की प्रतिष्ठा में लगातार कमी आती जा रही थी, क्योंकि नवाब की जवाबदारी सारी थी, लेकिन नवाब के हाथ में अधिकार कुछ भी नहीं थे। नवाब बदनाम हो रहा था। अब जनता जो प्रजा है वो भी नवाब को आदर की दृष्टि से नहीं देखती थी और नवाब कुछ कर नहीं पा रहा था। तो अब नवाब अपनी जो खोई हुई गरिमा है उसको प्राप्त करने के लिए प्रयासरत था और वो नवाब का यह प्रयास अंग्रेज़ों के लिए असहनीय था। तो ये भी कटुता का कारण रहा। एक जो हॉलवेल है, इंग्लैंड से लौट के आ गया था 25 फरवरी 1760 को।
विद्यार्थियों, क्लाइव जो है ना, वो चला गया था 25 फरवरी 1760 को और <clears throat> उसका जो चार्ज है होलवेल को मिलता है। और होलवेल का दृष्टिकोण बंगाल के नवाबों के प्रति कभी अच्छा नहीं रहा। कलकत्ता की जो कालकोठरी की जो घटना है, उससे विद्यार्थियों आप सभी परिचित हैं। और वह भी धन लोलुप था, वह भी लालची था और जैसे ही वो क्लाइव की जगह पद प्राप्त करता है, मीर जाफ़र से धन की मांग करता है और मीर जाफ़र उसकी मांग को पूरा नहीं कर पाता है तो अब वह इस नवाब को हटा देना चाहता है। कंपनी के जो अधिकारी के अलावा कर्मचारी हैं, वो भी लगातार प्रशासन में हस्तक्षेप करते हैं। यह भी नवाब के लिए एक असहनीय विषय है। वो नवाब के कर्मचारियों को डांट देते हैं, नवाब के कर्मचारियों का कहना नहीं मानते हैं और जैसा वो चाहते हैं वैसा वो करते हैं। एक जो नवाब का पुत्र मीरन, वो योग्य था और जब नवाब ने अपने पुत्र की सलाह से प्रशासन चलाना चाहा और कुछ प्रयास किया तो अंग्रेज़ों को यह बुरा लगा, क्योंकि इससे अंग्रेज़ों के हित आहत होते हैं। तो मीरन से अंग्रेज़ कटुता रखते थे, ये नवाब को अच्छा नहीं लगता था, शत्रुता रखते थे। अब देखिए विद्यार्थियों, मीरन की मृत्यु हो जाती है 1760 में, अकाल मृत्यु। इससे अंग्रेज़ बहुत खुश होते हैं, क्योंकि उनके, उनको जो एक, जो भी एक, जो एक खतरा है वो मीरन के रूप में दिखाई दे रहा था। अब मीर जाफ़र के पास में अपना कोई बेटा रहा नहीं, क्योंकि एक ही था। इस कारण उसका दामाद मीर कासिम अब महत्वाकांक्षी हुआ और नवाब बनने के प्रयास करने लगा। वह अंग्रेज़ों से अपने संपर्क उसी प्रकार बढ़ाने लगा। वह अंग्रेज़ों से अपने संपर्क उसी प्रकार बढ़ाने लगा जिस प्रकार कभी मीर जाफ़र ने नवाब बनने के लिए अंग्रेज़ों से बनाए थे। विद्यार्थियों, हम पढ़ते हैं ना कभी-कभी, आपने पढ़ा है कि इतिहास स्वयं को दोहराता है। मीर जाफ़र जब बंगाल का सेनापति था, इसका नवाब सिराजुद्दौला, तब इस सेनापति ने उसके साथ धोखा किया, अंग्रेज़ों की गोद में बैठ गया और प्लासी के युद्ध में एक दर्शक की भांति अपनी सेना सहित अपने नवाब को पराजित होते हुए देखता रहा। अब इसी नवाब का जो दामाद है मीर कासिम, वो भी इसी प्रकार की स्क्रिप्ट अंग्रेज़ों के साथ में मिलकर के विद्यार्थियों लिख रहा है। नंदलाल चटर्जी जो इतिहासकार हैं, वो लिखते हैं कि 1760 की क्रांति मीर कासिम के मस्तिष्क की उपज थी। मीर कासिम जो कि मीर जाफ़र यानी कि वर्तमान नवाब का दामाद है और भावी नवाब मीर कासिम। और मीर कासिम और अंग्रेज़ों के बीच में 27 सितंबर 1760 को एक समझौता हो जाता है। उस समझौते के अनुसार कंपनी ने मीर जाफ़र के स्थान पर मीर कासिम को नवाब बनाना स्वीकार किया और समझौते के अनुसार अक्टूबर 1760 में हॉलवेल ने मीर जाफ़र को राज जो सिंहासन है उससे उतार दिया और उसके स्थान पर मीर कासिम को बंगाल का नवाब बना दिया। और ये सब जो विद्यार्थियों, ये सब जो है इसमें कोई खून खराबा नहीं हुआ, कोई गोली नहीं चली, कोई तलवार नहीं चली और ये जो है सारा काम हॉलवेल ने जो है वो कर दिया। और अब जो बंगाल का जो नवाब बना है वो है मीर कासिम। शेष अगले व्याख्यान में बहुत बहुत धन्यवाद।